यह देखिए कि इस गाड़ी मलाईदार लच्षेदार रबडी को देखकर लग रहा है कि आप इसे सिर्फ 5 मिनट में बना सकते हैं और वो भी इतनी टेस्टी ऐसा कि स्वादा भूलना पाए हाई एबरीवन मैं हूँ पारू पुपित पारू मैं आपका बहुत बहुत सोलगत है रबडी का नाम लिया नहीं और हम सभी के मुह में पानी आ जाता है लेकिन रबडी बनाने में लग जाते हैं घंटे आज मैं आपके लिए लेकर आई हो गर्मियों की बहुत ही स्पेशल औ बूबी एकदम जटपट पार्च मिनट में है एकदम मलाईदार लच्चेदार गाडी और बहुत-बहुत स्वाधिस्ट तो चलिए शुरू करते हैं इंस्टेंट लच्चेदार मैंगो रबडी बनाने के लिए ये मैंने ली हैं तीन ब्रेट सलाई सिंपल वाली जो ब्रेट की एजास को कट कर लिया है और ब्रेड रबडी में जादू ही काम करेगी स्वाध में वि उसके दानेता टेक्स्टर में भी अब हम ब्रेट को सिंपली इसी तरह आपपस कट करें अब ग्रेडिंग जार में हम सभी पीसे को डाल करो की अच्छे से ग्राइंड करके तो इस तरह से मैंने फाइन ब्रेड क्रम तयार कर लिया है, तो सबसे पहले आपके इस पर एक कड़ाई चड़ाएं, यहां मैंने लिये मेर्स की सलेक्ट कड़ाई, जितनी सुंदर उतनी ही ज्यादा ड्यूरेबल और हाई क्वानिटी, इसके साथ हमें मिलता है ट्रांस्पेर इस तरीके का लगा हुआ ग्रिप, जिससे आप इसे easily hold कर सकते हैं, और इसको इस तरह बनाए गया है कि आप जो खाना बना रहे हैं, उसमें बिल्कुल even heat जाएगी, कहीं पैसा नहीं होगा कि कहीं जादा heat हो रही ही तो खाना जन रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ultimate strength और अगर आपके पास गाड़ा दूद है तो और भी बढ़िया है, और अब हम दूद को medium flame पर इसी तरीके से उबलने लेंगे, यह देखिए दूद में उबला ना शुरू हो गया है, तो इस stage पर हम इसमें डालेंगे, जो भी breadcrumb हमने तयार किये थे थे ना, धीरे-धीरे करके breadcrumbs को डालेंगे और mix करते जाएंगे, फिर आप देखिएगा कितनी जल्दी हमारी जबली तयार होती है, पांच मिनट भी ने लगेगा इसको गाड़ा होने में, और एकदम लच्चेदार जबली तयार होगी, तो इस तरह लगातर चलाते जाए, फ्लेम को यहाँ आप low to medium और इसी स्टेच पर हम इसमें डालेंगे चार बड़े चमच मिल्क पाउडर, यारी दूद का पाउडर जो पैकेट्स मिलते हैं आजकल मार्केट में बस वही वाला, तो हमें यहाँ पर चार बड़े चमच के करीब डालना है, तो एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड मिल्क पाउडर डाल देंगे, चलाएंगे जरूर क्योंकि सभी चीज़न जैसे ब्रेट डाली है, मिल्क पाउडर डाला है, यह चीज़न नीचे जमने लगती है, तो अब नगातार इसमें चलाते जाए, तो बस अभी दो से तीन इसमें ओवाल लाने देंगे, और साइड मे जो भी यह लगा हुआ है, इसी को स्क्रैप करके, इसी के साथ मिक्स करें, इससे इसका स्वाद भी बढ़ेगो, और भी जल्दी गाडी होगी, अब दो वाल के बाद आप इसमें डालें, एक छूटी चमच, बारिक कटे बादा, एक छूटी चमच, पिस्ता बारिक कटा हु इसमें हुम ढल देंगे थोड़ा सा इल ही पावडर, इसमें बोला सा такой इल ही हमारी हमिश्किल से 3,000 नमट में ही पूरी गाडी है, अन्य लास्क तो आपको भी घंटो लग जाते है इसको गाड़ा करने में तो अच्छी तरीके से घी को हमने मिक्स कर दिया हम बना रहे हैं मैंगो रबडी तो हम इससे जाधा गाड़ी इसे बिल्कुल नहीं करेंगे और यह देखिया रबडी कर गाड़ा बन मैं बिल्कुल आपको पास से दिखा रही हूं यह देखिए इसका टेक्ट्ट्र विचे कितनी जबर्दस गाड़ी अभी तो थंडी नहीं होई है जब थंडी हो जाएगी तब आप देखिएगा कितनी डबल गाड़ी हो जाएगी और अब हम इसको इसी तरह से गैस आफ करके थोड़ा थंड़ा होने ले और यह मैंने लिए हैं दो आमकी स्लाइस हमें चाहिए होगी तोड़ी गार्निशिंग के लिए स्लाइस को हम इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेज में कट करेंगे बहुत ही बढ़िया लगेंगे यह पीसेज रवडी में जब आपके मूमें आएंगे और यह देखिए रवडी हमारी हो गई है थंडी क्या जवरदस गारी होगी है देखे रवडी आपको देखने से ही लग रहा होगा क्या क्रीमी लच्चेदा टेक्स्टर है अब जो पल्क हमने तयार किया था ता मैंगो का आम कपल्क आप इस तरह से इसमें डाल दें थोड़ी से पीए इसमे ही दाल देते हैं, थोड़ी घारनशी में यूज कर लेंगे यहां पर जो मैंने ड्राइफुटेस लिए हैं, तो चैद्ब 저र्शे場 हैं, अपने अपने उननों साथ चेंजस कर सकते हैं आम के चुकड़ी भी इसी घबडी में मिक्स कर देंगे अब जब थंडी रबडी में यह आम की टुकड़े आपको खाने में मुह में आएंगे, बहुत ही लाजवाब स्वाद रबडी का लगेगा. अब इस पे उपर भी डाल देते हैं, कुछ आम की कटे में पीस, थोरो सकर देते हैं, तो लीजे, विल्कुल तयार है, थंडी, थंडी, मलाई दार, लच्छे दार, इंस्टेंट वेंगो रबडी, ब्यूटी इस रेसिपी की यह है, इसे बनाने में लगता है, इसे पाच माट लेकिन इसका स्वाद ऐसा है, कि आप भूल नहीं पाएंगे, इस तरह बना करके आप फ्रिज में एक दो वंटे के लिए रख दीजे, थंडी, ठंडी, चिर्ड आप इसको सफ करें, और जिस तरीके से हमने इसको बना है, उससे इसमें जो गाड़ापन और तेस्ट आया है, वो अपने आप में लाजवाब है, उम्मीद करती हो कि ये इंस्टेंट मैंगुराभी आपको बहुत पसंद आई होगी, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो प्लीज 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 लाइक तो जरूर कीजे, सभी फैमिरी फ्रेंड श ये ही जय भारत!